Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग जो है हिन्दी का हम लोगों का एक नया Practice set लाए हैं जो अरविंद का है, जो ठीक है, अरविंद का। आज आज से आप लोगों को अरविंद Practice set से जो हम लोग PYQ था सभी लगभग लगभग फिनिश कर चुके हैं, जो बाकी होंगे उनको भी हम लोग कर देंगे, एक दो साल का होगा। लेकिन आज लोग आप लोग अरविंद से जो है हिन्दी का पहला प्रथम Practice set है, तो इसको आप लोग क्या करेंगे, देखेंगे, ठीक। जितना भी मार्केट में सभी मैं Practice set अभी स्टार्ट कर रहा हूँ, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपना सपोर्ट दीजिएगा, प्यार दीजिएगा। बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन करा तरंग शब्द का जो पर्यायवाची है जलधि, जलधि किसका होता है? तो जो जलधि होता है, जलधि का मतलब क्या होता है? समुद्र का पर्यायवाची होता है। जिसमें धी लगा रहता है वो किसका पर्यायवाची होता है? समुद्र का होता है। कूल का मतलब क्या होता है? कूल का मतलब किनारा होता है। क्या होता है? किनारा, जिसको बोलते हैं किनारा या तट बोलते हैं, ठीक है। पुष्कर का मतलब क्या होता है? पुष्कर जो हमारा किसको बोलते हैं? जो हमारे तालाब होते हैं उनको बोलते हैं पुष्कर। उर्मी, उर्मी का मतलब क्या होता है? लहर, जिसको बोलते हैं तरंग। तो इस तरह से हमारा क्या आ जाएगा? डी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा? उर्मी, लहर, तरंग, वेब, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? जो हमारी, जब आप किसी तालाब में एक छोटा सा जो है कंकड़ फेंकते हैं तो उस वेव नुमा नहीं बनता, वेव उसी को बोलते हैं तरंग, लहर, उसी को उर्मी, ये सब हमारे पर्यायवाची किसके हैं? तरंग के, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कह रहा है कि गौरव का विलोम शब्द है, तो गौरव का विलोम शब्द क्या होता है? लाघव, ठीक है। क्या होता है? लाघव। तो ए पार्ट हमारा क्या आ जाएगा? राइट हो जाएगा। अपमान का विलोम क्या होता है? अपमान का होता है सम्मान, ठीक है। अपमान का क्या हो जाएगा? सम्मान विलोम होगा, ठीक है, सम्मान, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप थर्टी थ्री बताएंगे। आंशिक शब्द में प्रत्यय क्या है? तो अंश शब्द में जब इक प्रत्यय लगा देंगे, अंश में जब इक प्रत्यय लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? आंशिक हो जाएगा। क्या हो जाता है? आंशिक हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है? आंशिक। देखिए इसे लिखा जाता है आंशिक। तो क्या प्रत्यय है? तो इसमें एक प्रत्यय लगाने पे हमारा क्या होता है? आंशिक। तो इस तरह से इसका भी हमारा क्या आ जाएगा? थर्ड पार्ट हमारा क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा, ठीक है। अंश प्लस इक, जो प्रत्यय हमारे होते हैं वो क्या लगते हैं? शब्द के पीछे लगते हैं। किसके पीछे लगते हैं? तो शब्द के पीछे लगते हैं, ये भी याद रखेंगे जो, ठीक है। प्रत्यय से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग ये भी याद रखिएगा। एक क्या होते हैं? एक शब्दांश होते हैं। जो प्रत्यय हमारा होता है वो क्या होता है? शब्दांश होता है। क्या होता है? शब्द का अंश होता है, ठीक है, एक भाग होता है। चलिए आगे बता दीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, अत्यंत शब्द में उपसर्ग क्या है? अत्यंत शब्द में उपसर्ग क्या है बताइए आप लोग। अत्यंत जो शब्द हमारा है थर्टी फोर का, उसमें उपसर्ग क्या है? तो उपसर्ग जो हमारे होते हैं, उपसर्ग पहले आप लोग जान लीजिए, उपसर्ग, उपसर्ग क्या करते हैं? शब्द के क्या लगते हैं? जो शब्द होते हैं हमारे, शब्द के पहले लगते हैं, शब्द के पहले लगते हैं। यह एक तरह का क्या होता है? शब्दांश होता है। क्या होता है? ये भी हमारा एक प्रकार का क्या होता है? शब्दांश होता है। बैकग्राउंड में थोड़ी सी आवाज़ आएगी, आप लोग उसको क्या करेंगे? नेग्लेक्ट करेंगे, ठीक है। क्या शब्दांश होता है, ठीक। और अत्यंत में अति प्लस, अति प्लस अंत मिलकर के क्या होता है? अत्यंत होता है, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या हो गया, अति हमारा ये क्या है? उपसर्ग है, ठीक है। यही हमारा क्या है? अति क्या है? इसमें उपसर्ग है। तो राइट आंसर इसका क्या आ जाएगा? डी पार्ट हमारा क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आप थर्टी फाइव भी यहाँ पे बता दीजिए।
निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो स्त्रीलिंग अगर आपको निकालना है तो आप क्या यूज करेंगे? मैंने कितनी बार बताया, अच्छा अच्छी शब्द लगा करके, अच्छा शब्द, अच्छा जो होता है पुल्लिंग के लिए, अच्छी जो होता है वो स्त्रीलिंग के लिए, ठीक है। हिंदी में दो ही लिंग होते हैं, एक पुल्लिंग एक स्त्रीलिंग, ठीक है। मेरा मेरी, मेरा हो गया और मेरी, ठीक है। ऐसे भी करके या आप वाक्य बना लीजिए, आप वाक्य बना करके भी आप स्त्रीलिंग और पुल्लिंग एक ट्रिक के माध्यम से निकाल सकते हैं। आचार्य, आचार्य आप एक क्या, आचार्य एक पुल्लिंग है। हंस का क्या होगा, हंसिका या हंसनी होता है, ठीक है। हंसिनी उसका क्या होता है, स्त्रीलिंग होता है। पंडित का क्या होता है, पंडित का पंडिताइन होता है, ठीक है। लेकिन ऋतु क्या है, ऋतु शब्द हमारा जो है, बताइए ऋतु क्या है, ऋतु हमारा स्त्रीलिंग ही होता है। जितनी ऋतुएं हो गई, शरद, वसंत, शिशिर, इनके नाम भी हमारे क्या होते हैं, स्त्रीलिंग भी होते हैं, ठीक है। ये भी चीज़ आपको क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। पंडित, हंस, आचार्य शब्द में ऋतु शब्द हमारा क्या होता है, स्त्रीलिंग है। तो ए पार्ट हमारा क्या होगा, राइट हो जाएगा। चलिए 36 बता दीजिए, निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द पुल्लिंग है उसे बताइए। तो क्या है, बुढ़ापा है, घटना है, जड़ता है या दया है? तो बुढ़ापा तो कौन सा, अच्छा बुढ़ापा होता है या अच्छी बुढ़ापा होता है? तो अच्छा बुढ़ापा होता है, अच्छी जड़ता होती, अच्छी घटना होती, अच्छी दया होती है। लेकिन इसमें राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? तो 36 का बुढ़ापा, जड़ता, घटना तथा तथा दया वाले शब्द में जो हमारा बुढ़ापा होता है, क्या एक भाववाचक संज्ञा है। क्या है, एक भाव, जो भाववाचक संज्ञा है हमारी क्या होती है, भाववाचक संज्ञा है, ठीक है, भाववाचक संज्ञा है। और जो भाववाचक संज्ञा होती हैं सदा हमेशा किस में रहती हैं, तो हमेशा क्या रहती हैं, पुल्लिंग होती हैं। क्या होती हैं, पुल्लिंग होती हैं, ठीक है। क्या होती हैं, पुल्लिंग। बाकी हमारे तीनों जड़ता, घटना और दया हमारे क्या है, स्त्रीलिंग है, ठीक। जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार और सपोर्ट जिस तरह से बनाए हुए हैं उसी तरह से बनाए रखिएगा। बताइए 37, अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखता, मतलब अपने मरे बिना जो है स्वर्ग नहीं दिखता का अर्थ क्या होता है? स्वयं प्रयत्न करने पर ही काम बनता है। प्रयत्न, ये सही, ये पार्ट सही है या बी पार्ट, प्रयत्न किए बिना जो वास्तविकता सामने नहीं आती है। थर्ड, विपत्ति में पड़े बिना अच्छा फल नहीं मिलता है, स्वयं ही सब कार्य करना पड़ता है। तो 37 का राइट आंसर क्या, अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं मिलता है। एक तरह की क्या लोकोक्ति है, इसका अर्थ होता है स्वयं प्रयत्न किए, बाकी हमारे सभी गलत हैं। स्वयं प्रयत्न क्या होता है, स्वयं प्रयत्न करने पर ही काम बनता है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, ए पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। ए पार्ट क्या होगा, राइट होगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे थर्टी एट। थर्टी एट क्या कह रहा है कि अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना का अर्थ क्या होता है? अपनी प्रशंसा स्वयं करना, बहुत बहुत समय तक दिखाना, बहुत समय तक दिखाना, अपने अपना मतलब निकालना या अत्यधिक प्रिय होना। बताइए, अपने मियाँ मिट्ठू लाल बनना, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी। तो अपनी प्रशंसा क्या करना, स्वयं करना, ठीक। तो ए पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा, ठीक है। 38 का राइट आंसर क्या आ जाएगा, अपनी प्रशंसा स्वयं करना हमारा क्या होगा, राइट होगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 39 बताएंगे आप लोग।
देखिए थर्टी नाइन क्या करा है कि निम्नलिखित में से एक वर्तनी शुद्ध है उसे चयनित कीजिए। इसमें कौन सी वर्तनी आपकी शुद्ध है? तो कवयित्री, सॉरी अशुद्ध पूछा है ना, यहाँ देखिए अशुद्ध लिखा हुआ, ठीक, अशुद्ध बताना। तो कवयित्री बिल्कुल सही है, ऐसे ही लिखा जाए। उज्जवल भी बिल्कुल सही है और श्रद्धा भी बिल्कुल सही है, लेकिन जो हमारा श्रृंगार है वो हमारा क्या गलत, श्रृंगार ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, श्रृंगार ये हमारा क्या है राइट है, ऐसे श्रृंगार होता है, लेकिन हमसे निगेटिव का आंसर हमेशा निगेटिव होता है, तो इस तरह से इसका राइट आंसर हमारा क्या जाएगा, सेकंड पार्ट होगा, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा, सेकंड, क्योंकि अशुद्ध पूछा तो अशुद्ध का आंसर हमेशा अशुद्ध ही देना है, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड वाला हमारा राइट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप फोर्टी फोर, चालीस बताइए, चालीसवां, निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द का चयन कीजिए। ऊपर इसमें क्या बताना हमको, शुद्ध बताना, ठीक, क्या शुद्ध बताना है। तो ऊपर युक्त तो गलत है, उपरोक्त भी गलत है, उपरयुक्त या उपरियुक्त बताइए। अब इन दोनों में आप कंफ्यूज होंगे, दूसरे और चौथे में, तो कौन सा राइट आंसर है इसको आप बताएंगे। तो उपरयुक्त शब्द जो हमारा होता है, ये वाला हमारा डी पार्ट जो है ये राइट होता है, बाकी जितने भी लिखे हैं सभी हमारे क्या होते हैं, गलत होते हैं। देख लीजिए उपरयुक्त किस तरह से लिखा जाता है। आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। देखिए फोर्टी वन क्या कर रहा है कि वर्तमान में क्रिया के होने में संदेह प्रकट होता है, वहाँ कौन सा जो वर्तमान, तो मतलब वर्तमान का क्या, क्रिया के भेद, तो क्या वर्तमान में क्रिया के होने का जहाँ संदेह संदेह होता है उसे क्या बोलते हैं, संदिग्ध वर्तमान काल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, संदिग्ध वर्तमान काल बोलते हैं, ठीक है। सामान्य में सामान्य वर्तमान काल जो होता है उसमें ता ती ते आते हैं, ठीक है, ता है ती है ते हैं, ये शब्द आते हैं, ठीक है। जो पूर्ण वर्तमान होता है उसमें कार्य क्या होता है, पूर्ण हो जाता है, ठीक है। संभाव वर्तमान में सम, आज वर्षा होगी तो ये क्या संभावना प्रकट की जा रही है, ठीक है, तो वहाँ संभाव संभाव्य वर्तमान होता है, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर आप फोर्टी टू बताएंगे। तल्लीन शब्द में का सही संधि विच्छेद है, तो इसका क्या होता है, तत् तत् प्लस लीन होता है या तद प्लस लीन होता है, बताइए, या एक क्या है बताइए। फोर्टी टू का राइट आंसर क्या आ जाएगा, तल्लीन, तल्लीन शब्द का संधि विच्छेद तो क्या होता है, तत् प्लस लीन होता है, ठीक है, क्या होता है, तत् प्लस लीन होता है, ठीक है, तत् प्लस लीन होता है, ठीक है, तत् प्लस लीन मिलके क्या तल्लीन होता है। तो ये किस किस ऑप्शन में दिया, तत्, देखिए तो तत् हमारा डी पार्ट में दिया गया, तो इस तरह से हमारा डी पार्ट क्या हो जाएगा। और कौन सी संधि है, इस संधि का नाम बताइए, तो व्यंजन संधि है। कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है, ये भी याद रखिएगा, ठीक। आगे आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री बताइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का रहा कि अन्वेषण शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा, तो अनु क्या हो जाएगा, अनु प्लस एषण होता है, ठीक, अनु प्लस एषण होता है, ठीक, अनु प्लस एषण, ठीक, या किस ऑप्शन में दिया गया है, तो क्या होता है, अन्वेषण हो जाता है, क्या होता है, अन्वेषण हो जाता है, अन्वेषण, ठीक, अनु प्लस एषण होता है, अनु प्लस वेषण होता है, बताइए।
43 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 43 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? हमारा डी पार्ट राइट होगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है, इसमें कौन सी संधि है? यण संधि है, ठीक है। क्या हो जाता है? वा में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक, उ प्लस ए मिलके हमारा व हो जाता है, ठीक। चलिए 44 बता दीजिए, क्वेश्चन नंबर 44 बताएंगे आप, बताइए। क्वेश्चन नंबर 44 का रहा है कि निम्नलिखित, निम्नलिखित में से मत्सर शब्द का अनेकार्थी क्या है? मत्सर, मत्सर शब्द का अनेकार्थी क्या होता है? 44 का मत्सर शब्द का मतलब होता है ईर्ष्या। क्या होता है? ईर्ष्या से होता है। क्या होता है? इसका अनेकार्थी क्या है? ईर्ष्या। मत्सर का मतलब क्या होता है? ईर्ष्या करना, ठीक। चलिए 45 बताइए, तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तद्भव का मतलब जो होता है हिंदी में आए हो, ठीक है। कमल हो गया, निडर हो गया, सुर हो गया, गति हो गया। तो 45 का राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? निडर शब्द हमारा इसमें क्या होगा? तद्भव होगा। और बाकी गति, कमल, सुर ये सब हमारे क्या है? तत्सम शब्द हैं। आगे आएंगे आप क्वेश्चन नंबर 46 बताएंगे। इसी तरह के क्वेश्चन सभी एग्जाम में, चाहे हमारा बीडीओ का हो गया, चाहे लेखपाल का हो गया, बीडीओ री एग्जाम और लेखपाल की जो आने वाली वैकेंसी उसमें यूपी पुलिस हो गया, यूपी पुलिस उसमें भी इसी तरह की हिंदी पूछी जाती है, कुछ अलग नहीं है, ठीक है। तो वो लोग भी यहाँ से क्या कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। और जीके Gs की एक क्लास जो आप लोगों की चलने वाली है धमाकेदार जीके Gs की, वो भी बहुत जल्द स्टार्ट होगी, ठीक है। तो आप जिस तरह से सपोर्ट बनाए हुए हैं इसी तरह से क्या करिए, बनाए रखिए। चलिए आगे बताइए क्वेश्चन नंबर 46, कौन सा शब्द तत्सम है? शिव, सुनार, घी, सिर, बताइए। तो 46 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तत्सम शब्द हमारा क्या आ जाएगा? शिव हमारा क्या एक तत्सम शब्द है, ठीक है। बाकी हमारे क्या है? तद्भव है। आगे बताएंगे आप लोग, उपकूल में कौन सा समास है? जहां हमारा क्या लगा रहता? अव्यय लगा रहता। क्या लगा रहता? अव्यय। वहाँ कौन सा होता? अव्ययी भाव समास होता। क्या होता है? अव्ययी भाव। तो हमारा उपकूल में क्या है? अव्यय क्या है? उप लगा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी पार्ट हमारा क्या होगा? राइट आंसर। द्वंद्व में क्या होता है? दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। जो हमारा द्वंद्व समास होता है तत्पुरुष में उत्तर पद प्रधान होता है, ठीक है। उत्तर पद क्या होता है? इसमें प्रधान होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है? उत्तर पद क्या होता है? प्रधान होता है। और दिगु में क्या होता है? दिगु में, दिगु में बताइए, दिगु समास में क्या होता है? दिगु समास में क्या होते हैं? संख्यावाची होता है। क्या होता है? संख्या। पहले क्या आती है? संख्या आती है, ठीक है। और द्वंद्व में दोनों पद क्या होते हैं? हमारे समास होते हैं। नेक्स्ट क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं द्वंद्व में। 48, मौखिक भाषा की अंतिम इकाई क्या है? जो मौखिक है जिसको हम बोलते हैं उसकी जो अंतिम इकाई है, ध्वनि है, वचन है, वर्ण है या ये सभी हैं। तो 48 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो अंतिम जो होती है वो क्या होती है? हमारी ध्वनि होती है, ठीक। क्या होती है? ध्वनि होती है, ठीक है। क्या है? ध्वनि, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आप 49 बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 49 देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाणी विकार है? मतलब वाणी का मतलब बोलने, जिसे हम बोलते हैं, वह अस्पष्ट उच्चारण, तुतलाना, हकलाना, तो ये सभी हमारे क्या हैं, वाणी विचार ही हैं, ठीक है, लेखन से कोई संबंधित नहीं। तो राइट आंसर इसका क्या आ जाएगा 49 का हमारा, तो इनमें से सभी हमारे क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे। आगे बता दीजिए फोर्टी फिफ्टी, प्रत्येक भाषा में जो वाणी ध्वनियाँ होती हैं, मतलब वाणी जिसे बोलते हैं, ध्वनियाँ होती हैं, दो प्रकार की होती हैं, सीमित संख्या में होती हैं, असंख्य प्रकार की होती हैं, केवल संयुक्त होती हैं। तो राइट आंसर जो 50 का क्या हो जाएगा बताइए, राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रत्येक भाषा में दो प्रकार की क्या होती हैं, वाणी ध्वनियाँ होती हैं, ठीक है। तो ए पार्ट हमारा क्या होगा, राइट हो जाएगा। आगे आ जाएंगे आप, क्वेश्चन नंबर बताएंगे एक फिफ्टी वन। निशिचर हीन करहु मही भुज उठाही पन कीन, सकल मुनि नहीं के आगमन जाई जाई सुख दीन में उपर्युक्त में से कौन सा रस है? तो रस तो आप लोगों को मैंने कई बार, जितनी बार आ रहा उतनी बार, तो कितने प्रकार होते हैं, 9 प्रकार के होते हैं। इसके भेद कितने होते हैं, तो इसके भेद प्रकार है 9, भेद कितने हैं, 4 हैं, ठीक है। और भरत मुनि के अनुसार जो है, भरत मुनि के अनुसार जो रसों की संख्या कितनी है वो 8 है। शांत रस को जो भरत मुनि क्या किए हैं, रस की संज्ञा नहीं दिए हैं शांत रस को, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। तो 51 का राइट आंसर क्या आ जाएगा आप लोग बता दीजिए। 51 का राइट आंसर हमारा क्या आएगा बताइए। तो हमारा यहाँ क्या आ रहा है, वीर रस आ रहा है, क्या आ रहा है, वीर रस, ठीक है। इसका जो अस्थाई भाव होता है वीर रस का, वो क्या होता है, उत्साह होता है। इसका जो अस्थाई भाव होगा, अस्थाई, अस्थाई भाव क्या होगा, उत्साह होगा। रौद्र का क्या अस्थाई भाव होता है, क्रोध होता है, ठीक है। करुण का क्या होता है, शोक होता है। भयानक का क्या होता है, भयानक का क्या होता है, भय होता है, ठीक है। भयानक का क्या होता है, भय होता है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 52, 52 बताइए। दिवा दिवस सा अवसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही है, वह संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे धीरे, इसमें कौन सा अलंकार है बताइए आप लोग। रूपक है, उपमा है, या फिर जो है कौन सा अलंकार या मानवीकरण, तो इसमें कौन सा अलंकार है, तो मानवीयकरण अलंकार है, ठीक है। क्या मानवीयकरण अलंकार है। 52 का राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा छंद का प्रकार नहीं है? तो दोहा तो होता ही है, चौपाई भी होता है, सोरठा, लेकिन दृष्टांत हमारा जो एक अलंकार का प्रकार है, तो इस तरह से इसका भी थर्ड पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा, ठीक है। आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 54 बताएंगे, ठीक है। बैकग्राउंड में थोड़ी सी आवाज़ आ रही होगी तो उसको आप लोग नेगलेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मैं इसमें गाँव पे हूँ तो थोड़ी बहुत आवाज़ आएगी, ठीक है। सखी वे मुझसे कह कर जाते हैं, प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता कौन है? हरिऔध, मैथिली शरण गुप्त, आज्ञेय, जयशंकर प्रसाद। बताइए, सखी वे मुझसे कहकर जाते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा आप बता दीजिए। तो यह पंक्ति किसकी है, मैथिली शरण गुप्त की है, तो बी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बताइए, चिड़ियों की चहचहाट आप लोगों को सुनाई दे रही हो तो उसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि मेरा घर थोड़ा आउटर में है, जो इसे मतलब पूरे गांव में नहीं है, बाहर है, तो वहाँ पेड़ पौधे काफ़ी हैं, तो इस वजह से उसकी आवाज़ आ रही होगी, ठीक है। चलिए, मेरी तिब्बत यात्रा के रचनाकार कौन है? बताइए, मेरी तिब्बत यात्रा के रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा बताइए? फिफ्टी फाइव का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो इसके हैं राहुल संस्कृत्यायन जी, ठीक है। यात्रा से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आए तो ये सभी किसके हैं? राहुल संस्कृत्यायन जी हैं, ठीक है। नेक्स्ट बता दीजिए fifty six, question number fifty six क्या है? छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? जो छंद होता है जब उसको पढ़ते हैं तो आने वाला जो विराम होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसको यति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यति कहा जाता है, ठीक। नेक्स्ट बताएंगे फिफ्टी सेवन, तमस उपन्यास के लेखक कौन है? तो तमस उपन्यास के लेखक जो हैं भीम साहनी जी हैं। कौन है? भीम साहनी जी हैं, ठीक है। आगे बताएंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, फिफ्टी एट, जयशंकर प्रसाद बहुत बड़े नाटककार थे, उन्होंने किस नाटक की रचना की? अजात, अजात शत्रु, झांसी की रानी, शशिगुप्त या राज मुकुट की? बताइए कौन सा राइट आंसर है? तो 58 का राइट आंसर हमारा अजात शत्रु के कौन थे? जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद का अजात शत्रु के थे। ए पार्ट इसका भी क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। 59 बता दीजिए, किस रस को रसराज कहा जाता? तो श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। इसका जो अस्थायी भाव होता है वो रति होता है। क्या होता है? रति इसका क्या होता है? अस्थायी भाव होता है, ठीक। नेक्स्ट बताइए, आज का ये हिंदी का लास्ट क्वेश्चन है, आप बताएंगे और आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपके तीस में कितने सही हुए हैं, ये भी बता दिया करिए। छायावादी प्रवृत्ति की रचना सबसे पहले दिखाई पड़ी, तो लास्ट आंसर ये हमारा हिंदी का लास्ट है, तो बता दीजिए कौन? तो मुकुट पा-, मुकुटधर पांडे की रचनाओं में छायावादी, तो कौन है? मुकुटधर पांडे। तो बी पार्ट हमारा इसका क्या होगा? राइट हो जाएगा। आई होप, मैं आशा करता हूँ कि सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी और आपको पढ़ने में भी मज़ा आ रहा होगा। देखिए कुछ लोग कह रहे थे कमेंट में, सर आपने कहा था कि फरवरी लास्ट तक, भाई अब कोई नहीं जानता आयोग का आयोग क्या करना चाहता है, ठीक है। अब देखिए विधानसभा सत्र समाप्त हो जाए, उसके बाद आयोग का गठन हो जाए, यहाँ से जो हमारी जो विधानसभा में पारित तो हो चुका है, ठीक है, अब वो आयोग का गठन हो जाए, उसके बाद आप लोगों की पहली जो प्रायिकता होगी जो आयोग की, वह सबसे फर्स्ट जो हमारा वैकेंसी यही आएगी जो है UPTET ही, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिस तरह से सपोर्ट बनाए हैं बनाए रखिए। खासतौर पे जिनका नहीं हुआ है, एक दो नंबर चार नंबर पाँच नंबर से रुक गया, वो लोग तो लगे रहे, वैकेंसी आएगी, ठीक है। बस आप लोग धैर्य बनाए रखिए, ठीक। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।